Hi everyone, so I am Bhavna Bhattla from The Wheel of Fortune 369 से आप सभी की टारो का जीडर और आजन चेक आउट करने वाले हैं कि आपके परसन की देर रात क्या एनरजी है क्या सोच रहे हैं वो इस कनेक्शन के बारे में लेकिन उससे पहले अगर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजे बेल आइकन जरूर प्रेस करना है ताकि आपके पास नोटिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूं आप चाहते हैं ना मैं आपके रहार ऐसी वीडियो बनाओ तो फड़ावट से इस वीडियो को लाइक कर दीजे मेरा WhatsApp ग्रूप भी आप जॉइन कर सकते हैं जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो फड़ा फड़ा से जाए और से जॉइन करें तो ये एक General Collective Timeless Reading है गाइस ठीक है कोई भी कभी भी इस Reading को चेक आउट कर सकता है Specifically अगर आप एक No Contact Situation में हो, Separated हो, Divorged हो ठीक है, On and Off अगर आपके Situation है तो आप सभी के लिए Reading करी जा रहे है चलिए देखते हैं, जब मैं इस Cards को Shuffle करूँ तो आप अपने Person के बारे में सोचते नहीं अपने Person का ही नाम ले सकते हैं, Let us check out These Divine Universe, Angels, Spirit Guides बताया में Reviewers को के उनके Person क्या कुछ सोच नहीं है आज देर रहाए 2 of Pentacles 3 of Swords, Okay 6 of Fants Temperance Page of Swords 7 of Swords 4 of Vans 5 of Pentacles Hermit And one more Strength Bottom of the deck 10 of Cups Wow So overall guys, यहां पर सारे ही Zoriac Science है Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpion, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn and Aries, Leo and Sagittarius यहांने अल्मुस्ट सारे ही Zoriac Science आज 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 इस दीडिग में है यह आपके यह आपके Person के हो सकते हैं And secondly, I hope you all didn't see the cards properly, right? Okay So, यहां पर guys, जो मुझे आपके Person के Energy दिख रही है या फिर But Family Reason कोई हो सकता है जिस वज़े से यह No Contact आपकी Life में हुआ है Maybe यह Family Reason ही उनकी मजबूरी है जिस कारण उन्होंने आपको यह No Contact दिया है Maybe यह Family Reason ही ना Maybe यहां तो उनकी Family नहीं मान रही है या अल्रेडी उनकी Wife, Husband है Engaged है वो Girlfriend है कोई उनकी और Maybe हो सकता है कि वो आपकी Family में से किसी और को आपकी Sister हो सकती है या आपकी Sister हो सकती है या फिर कोई Cousin हो सकती है जिनके साथ वो Already Engagement उनकी होने वाली है या Relationship में है तो मतलब कुछ ऐसा Family Reason मुझे यहां पर दिख रहा है जिस वज़े से न यह Separation हुआ है जिस वज़े से यह Pain की Energy यहां पर मुझे दिखी है जिस वज़े से यह Three of Swords यानि दिल भारी होना रोना अकेलापन महसूस कर रहे हैं आपकी Person ठीक है वो मजबूरी में आकर कोई भी Action ले नहीं सकते बहुत चीज़े हैं जिन्हों ने उसे बांधा हुआ है यहां पर भी Marriage का Card है Four of Swords के Energy है ठीक है और वो ना मुझे बहुत जादा मजबूर दिख रहे हैं इस चीज़ को लेकर के अब वो क्या करें उनको समझ में नहीं आ रहा है तो वो आपको कितना पसंद करते हैं या फिर वो आपसे शादी करना चाहते हैं या आपके साथ ही अब वो अपना future सोचना चाह रहे हैं ठीक है तो वो ना मतलब मैं कहूँगी कि वो बहुत जादा मजबूर से दिख रहे हैं जिस वज़े से ना ही आपको उनका action देखने को मिल रहा है ना ही आपको इस relationship का कोई outcome दिख रहा है यानि कोई result भी नहीं दिख रहा है आपको इस relationship का Am I right? Hermit की energy again उनका केलापन दिखा रहा है यहाँ पर भी वो आप और वो दोनों ही इस energy में हो जहाँ पर दोनों को डर है separate होने का जहाँ पर दोनों को डर है कि आप दोनों अलग हो जाओगे जहाँ पर आप दोनों को डर है कि अब शाद आप दोनों वो जितने मजबूर है ना शाद आप भी उतने मजबूर हो जिससे आप भी उन्हें call message नहीं कर पा रहे हो, आपसे बात नहीं कर पा रहे हो और ये reason है कि वो आपको commitment भी नहीं दे पा रहे हैं है ना, तो ये कुछ reasons है जो मैंने आपको बताया, और अभी जो आपके person की feelings है, अगर हम उनकी बात करें तो आपके person नहीं बहुत ज़्यादा अकीला feel कर रहे है, वो भी रातों को बैठकर रो रहे हैं, ठीक है, आपको ही miss कर रहे हैं, आपको ही imagine कर रहे हैं, आपको ही DP उन्होंने अपने phone में लगा रखिया और उसी से वो शार्ट बात करते रहते हैं, आपको messages पढ़ना, आपने अगर उन्हें कोई songs dedicate करे हैं, वो सुनना and आपने अगर कोई उन्हे voice note भेजे हैं, तो उनको सुनना, तो वो उनकी कहीना के energy है, जो आज late night दिख रही है, जिस पारे में वो सोच रहे हैं ठीक है, आपके person बहुत ज़्यादा, वो सुनते हुए बहुत upset से feel कर रहे हैं बहुत ज़्यादा sad energy में है रोते हुए से दिख रहे हैं और helpless से महसूस कर रहे हैं, उनको ऐसे लग रहा है जिसे वो कोई बंद हो गए हैं कहीं पर जो कमरे की चाबी है, वो कहीं यहाँ पर अगर देखा जाना तो वो शाद आपको अपनी जिंदगी का एंजल मानते हैं उनको ऐसा लगता है कि आप उनकी सारी problems sort out कर सकते हो और इस level पर भी कहीं न कहीं वो आप से ही बहुत चीज़े हैं जो expect कर रहे हैं ठीक है, उन्हें ऐसे लग रहा है कि आप उन्हें call करो, आप उन्हें message करो आप उनको clarify करो तो वो इस तरीकी की energy में कहीं न कहीं आपके person देख रहे हैं ठीक है, बेभी आपके person या तो गुसे वाले बहुत जादा हैं जिद्धी बहुत हैं आपके person ठीक है, और आपके साथ बहुत कुछ है, जो वो मतलब सोचते हैं future भी आपके बारे में सोचते हैं सच बताओं तो वो शादी भी आपके साथ ही करना चाहते हैं मारज आपके साथ ही करना चाहते हैं आपके साथ अपनी आगे life इफ अपना future वो आपके साथ imagine करते हैं और आपके साथ ही अपना future वो spend भी करना चाहते हैं तो यह चीजे हैं कुछ जो आज देरा सोच रहे हैं तो यह देखते हैं कि अगर वो आपको कुछ इस वक्त कहना चाहते कोई message देना चाहते तो क्या देते let us check out तो यहाँ पर है you turn me on so quickly यार यह मज़ए ही नहीं आए इस रीडिंग में